हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? Partnership Fundamentals के लेक्चर नंबर नाइन में आप सभी का स्वागत है। आज के लेक्चर में हम लोग Interest on Partner's Drawings की कैलकुलेशन सीखेंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के मैं अपने लेक्चर को शुरू करता हूँ। इससे पहले हम लोग कैलकुलेशन वाले पार्ट पे आए। मैं आप लोगों के साथ थोड़ा सा डिस्कस करना चाहता हूँ कि Interest on Drawings पार्टनर से चार्ज करने के पीछे हमारी क्या साइकोलॉजी होती है, हमारी क्या थिंकिंग होती है। तो सबसे पहली बात भाई, जो Interest on Drawings कैलकुलेट किया जाता है वो किया जाता है ऑन ड्राइंग्स अगेंस्ट प्रॉफिट। ये बात मैं आपको कई बार पहले के लेक्चर में बता चुका हूं। अब आप एक बात समझने की कोशिश करिएगा, जब मैं पार्टनर्स की बात कर रहा हूं, पार्टनर्स कौन है? वो बिजनेस के ओनर्स हैं, वो फर्म जो बिजनेस कर रही है उसके ओनर्स हैं। कोई भी बिजनेस ओन क्यों करता है, कोई भी बिजनेस क्यों चलाता है? प्रॉफिट कमाने के लिए चलाता है। कोई भी प्रॉफिट कमाना क्यों चाहता है? अगर मैं पूछूं प्रॉफिट्स जो पार्टनर्स हैं वो प्रॉफिट क्यों कमाना चाहते हैं? वो इसलिए कमाना चाहते हैं कि भाई वो अपने कुछ पर्सनल खर्चे निकाल पाए। हर इंसान के अपने पर्सनल खर्चे होते हैं, रोजमर्रा के खर्चे होते हैं, राशन पानी खरीदना है, बाहर घूमने जाना है, मूवी देखने जाना है, छुट्टियों छुट्टियां मनाने जाना है, वेकेशन पे जाना है, तरह तरह के खर्चे होते हैं। तो अपने खर्चे मीट करने के लिए ही कोई भी बिजनेसमैन बिजनेस करता है और वहां से प्रॉफिट्स कमाता है। तो पार्टनर भी बिजनेस कर रहा है, पार्टनर भी अपना प्रॉफिट का शेयर कमा रहा है और उस प्रॉफिट के शेयर से वो अल्टीमेटली अपने पर्सनल एक्सपेंसेस मीट करेगा। अब जो पर्सनल एक्सपेंसेस मीट करने के लिए जो भी पैसा पार्टनर फर्म में से विड्रॉ कर देता है उसको हम बोल देते हैं ड्रॉइंग्स। अब आप एक बात सोचो, जब साल है, जो मेरा अकाउंटिंग ईयर है, सपोज मेरा अकाउंटिंग ईयर सपोज मेरा अकाउंटिंग ईयर फर्स्ट अप्रैल 2021 से स्टार्ट होता है और थर्टी फर्स्ट मार्च 2022 को खत्म होता है। तो जब मैं इस पूरे साल की प्रॉफिट की बात करूंगा, जब मैं पूरे साल की प्रॉफिट की बात करूंगा, तो प्रॉफिट तो हम लोग यहां पे आके सर्टेन करेंगे। जब पूरा साल खत्म हो जाएगा, पूरे साल खत्म होने के बाद ही हम फाइनल Accounts बनाएंगे और फाइनल अकाउंट जब हम बनाएंगे तो उस फाइनल अकाउंट से हमको प्रॉफिट पता लगेगा, है ना। और फिर इसी प्रॉफिट में से पार्टनर अपनी ड्राइंग्स करेगा, इसी प्रॉफिट में से पार्टनर अपनी ड्राइंग्स करेगा। लेकिन अब प्रैक्टिकली सोचिए, क्या ऐसा पॉसिबल है कि पार्टनर पूरे साल साल ड्राइंग्स ना करे और सिर्फ साल का अंत आने के बाद जब प्रॉफिट निकल जाए उसके बाद ही ड्राइंग करे? नहीं भाई, जो पर्सनल खर्चे हैं, अपने रोजमर्रा के खर्चे हैं, वो तो मेरे को रेगुलरली मीट करने हैं। कोई भी पार्टनर को अपना राशन पानी खरीदना है, ऐसा तो है नहीं वो साल के अंत में एक बार खरीदेगा, वो ओवर the जो पूरा साल है बीच बीच में खरीदेगा। कोई भी पर्सनल खर्चा होगा साल के बीच बीच में होता रहेगा। तो पार्टनर ऐसा नहीं कर सकता कि भाई मैं सिर्फ साल खत्म होने के बाद प्रॉफिट निकलने के बाद ही ड्राइंग्स करूंगा। यानी कि पार्टनर को साल के बीच बीच में कहीं ना कहीं ड्राइंग्स करनी पड़ती है। अब मान लो साल शुरू हुआ, मेरा साल यहाँ चल रहा है, चल रहा है, चल रहा है, चल रहा है, पार्टनर कोई आके यहाँ पे इस पीरियड में आके ड्राइंग कर ले, कोई भी मैं डेट ले लेता हूँ, सपोज थर्टीएथ सितंबर, है ना। फिर पार्टनर, फिर बिजनेस चल रहा है, प्रॉफिट्स कम रहे हैं, जो भी हो रहा है सब हो रहा है, फिर पार्टनर सपोज थर्टी फर्स्ट दिसंबर को ड्राइंग्स कर ले, फिर साल चल रहा है, साल चल रहा है, साल चल रहा है, फिर हो सकता है पार्टनर थर्टी फर्स्ट जनवरी को ड्राइंग कर ले। तो अलग अलग डेट पे हर पार्टनर अपनी ड्राइंग करेगा, अपनी नीड के अकॉर्डिंग करेगा। मैं आपसे ये बोलना चाह रहा हूँ। अब आप फर्म के पॉइंट ऑफ व्यू सोच सोचो, फर्म क्या बोलेगी, फर्म की तरफ से सोचना। फर्म बोलेगी भाई आपने सपोज अगर यहाँ पे ड्राइंग कर ली, आपने यहाँ पे ड्राइंग कर ली, अभी यहाँ पे मेरे प्रॉफिट्स तो मुझे पता ही नहीं है, अभी तो मेरा साल चल रहा है, प्रॉफिट्स तो जब मेरा साल खत्म होगा, जब मैं फाइनल अकाउंट्स बनाऊंगा तब मुझे पता लगेगा कि हमारे कितने प्रॉफिट्स हुए। तो जब हमने यहाँ पे प्रॉफिट्स अभी हमें पता ही नहीं है, तो तुम ड्राइंग्स कहाँ से कर रहे हो अभी से ही? तुम अभी से तीस सितंबर को कैसे ड्राइंग कर सकते हो? फर्म ये बोलेगी भाई अभी फसल उगी नहीं, आप दावत पे पहले आ गए, पहले प्रॉफिट तो कमाने दो, पूरा प्रॉफिट तो पता लगने दो, फिर ही तो आप प्रॉफिट में से ड्राइंग्स करोगे। तो फर्म की ये बात हो जाती है। तो फर्म और पार्टनर में लड़ाई हो सकती है। एक और पॉइंट ऑफ व्यू से सोचो, अब पार्टनरशिप बिजनेस में अलग अलग पार्टनर्स होते हैं। अब ऐसा तो है नहीं ना हर पार्टनर एक एक ही डेट पे करेगा, हर पार्टनर अपने हिसाब से अलग अलग डेट पे ड्राइंग करेगा। कोई पार्टनर हो सकता है यहाँ ड्राइंग कर ले, कोई पार्टनर हो सकता है यहीं पहले ही आके ड्राइंग कर ले, तो हर पार्टनर अलग अलग पॉइंट ऑफ टाइम पे ड्राइंग करेगा। तो इससे क्या होता है कि पार्टनर्स के बीच में और पार्टनर फर्म के बीच में सब लड़ाई झगड़े होने के चांसेस हो जाते हैं। तो इसका सोल्यूशन क्या निकल के आता है, पार्टनर बोलता है आप एक काम करो, मैं यहाँ थर्टी सितंबर को कर रहा हूँ ना ड्राइंग्स, मेरे फाइनल Accounts यहाँ बनेंगे थर्टी फर्स्ट मार्च को, तभी थर्टी फर्स्ट मार्च को ही मेरे को प्रॉफिट्स के बारे में पता लगेगा। तो एक प्रकार से आप देखो थर्टी फर्स्ट मार्च को अगर प्रॉफिट मुझे पता लग रहा है और मैं ड्राइंग्स थर्टी सितंबर को कर रहा हूं, तो आप एक काम करो, इस पीरियड का, इस पीरियड का मेरे को, मेरे से मतलब Interest चार्ज कर लो, मेरे ड्राइंग्स पे इस पीरियड का मुझसे Interest चार्ज कर लो, है ना। जिस भी पीरियड के लिए मैंने, पीरियड के लिए मैंने ड्राइंग्स करी है उस पीरियड के लिए आप मेरे से Interest चार्ज कर लो, हर पार्टनर से चार्ज कर लो। अगर कोई पार्टनर यहाँ पे चार्ज कर रहा है, ड्राइंग्स कर रहा है थर्टी फर्स्ट दिसंबर को, तो आप यहां से लेके यहां तक का Interest चार्ज कर लो। ये सोल्यूशन दे देता है पार्टनर। तो पार्टनर भी खुश, फर्म भी खुश, सब खुश, तो लड़ाई झगड़े की बात ही खत्म हो गई। तो जब Interest ऑन Drawings निकालने की बात आती है, जो हम पार्टनर से चार्ज करते हैं या जो फर्म पार्टनर से चार्ज करती है, उसके पीछे का जो पूरी कहानी है, जो थॉट प्रोसेस है, वो ये होता है। तो I hope आपको इसके पीछे की जो पूरी लॉजिक है एक प्रकार से जो आपको समझ आ गई होगी। लेकिन ये कहानी आपसे कोई पूछने वाला नहीं, एग्जाम में आपसे कोई कहानी पूछने नहीं वाला। हाँ, कॉन्सेप्ट समझने के लिए आपको ये कहानी समझ आ जानी चाहिए, लेकिन पूछेगा नहीं कोई। अल्टीमेटली हमें जो क्वेश्चन में क्या करना होगा, Interest ऑन Drawings की कैलकुलेशन करनी होगी। तो हमारा मेन जो फोकस रहेगा वो वहीं पर रहेगा। तो हम लोग वापस से Interest ऑन Drawings की कैलकुलेशन की बात करना शुरू करते हैं। तो उसके जो नोट्स वगैरह हैं जो यहाँ पे हैं, तो अगर आप अपने पास इसको नोट डाउन करना चाहते हैं तो आप वीडियो पॉज करके जगह जगह अपने पास इसको नोट कर सकते हैं। In fact I would highly recommend कि आप नोट्स जरूर बनाइए, क्योंकि नोट्स आपको बहुत हेल्प करते हैं आगे जाके पढ़ाई करने में। तो जब मैं calculation of Interest on Drawings की बात करता हूं तो यहाँ पे दो केसेस होते हैं। केस नंबर वन हम बोलते हैं अगर ड्राइंग्स मेरी रेगुलर ड्राइंग्स है, और केस नंबर टू हम बोलते हैं अगर ड्राइंग्स मेरी इरेगुलर ड्राइंग्स है। अगर जो रेगुलर ड्राइंग्स है, अगर जो रेगुलर ड्राइंग्स होती है तो उस केस में जो मेथड हमें अप्लाई करना होता है वो कहलाता है एवरेज पीरियड मेथड। और अगर इरेगुलर ड्राइंग्स का केस है तो उस केस में दो तरह के मेथड यूज हो सकते हैं, एक होता है Simple Method, एक होता है Product Method. तो हम ये तीनों की तीनों मेथड्स के बारे में सीखेंगे। तो इससे पहले कि मैं मेथड्स पे आऊं, आपको ये समझ आ जाना चाहिए कि रेगुलर ड्राइंग्स का मतलब क्या होता है। तो रेगुलर ड्राइंग्स का देखो मीनिंग यहां लिखा हुआ है, regular drawings where amount of drawings is uniform and, and time interval between two drawings is uniform. Time interval between two drawings is uniform. यानी कि ऐसी ड्राइंग्स जब पार्टनर कर रहा है, सेम अमाउंट की कर रहा है, यूनिफॉर्म मतलब सेम, सेम अमाउंट की ड्राइंग्स कर रहा है और एक पर्टिकुलर इंटरवल ऑफ टाइम पे कर रहा है, यानी दो ड्राइंग्स के बीच में जो टाइम गैप पड़ रहा है वो सेम रह रहा है। फॉर एग्जाम्पल मैंने बोला ten thousand rupees is withdrawn at the end of every month, यानी कि अगर पार्टनर दस हजार रुपए विड्रॉ करता है हर महीने के एंड पे, तो आप कह सकते हो ये रेगुलर ड्राइंग्स है। कैसे? अब दोनों कंडीशन चेक कर लो। Amount of drawings is uniform, यानी दस हजार रुपए हर महीने, अ, विड्रॉ हो रहे हैं तो अमाउंट यूनिफॉर्म है। At the end of every month हो रहा है, यानी हर ड्राइंग के बीच में, हर दो ड्राइंग के बीच में वन मंथ का गैप होगा, है ना। तो सपोज अगर पहली ड्राइंग थर्टी थर्टीएथ अप्रैल को हो रही है, क्योंकि सा-, महीने के अंत में हो रही है, तो अगली ड्राइंग होगी थर्टी फर्स्ट मई को, उसकी अगली ड्राइंग कब होगी थर्टीएथ जून को, उसकी अगली ड्राइंग कब होगी थर्टी फर्स्ट जुलाई को। तो हर ड्राइंग के बीच में, हर ड्राइंग के बीच में आप देखोगे एक महीने का गैप है। तो अगर ये दोनों कंडीशंस किसी भी केस में सेटिस्फाई हो जाती है तो उसको हम बोलते हैं रेगुलर ड्राइंग्स। और मैंने आपसे बोला रेगुलर ड्राइंग्स के केस में जो मेथड हमें अप्लाई करना होता है वो होता है average period method. Average period method. अब एवरेज पीरियड मेथड से कैसे Interest ऑन Drawings निकलता है, तो उसका एक बड़ा स्ट्रेट फॉरवर्ड फॉर्मूला है। फॉर्मूला ये है, Interest on Drawings is equal to total drawings. ध्यान रखना लिखा है टोटल ड्राइंग्स। टोटल ड्राइंग्स मतलब पूरे साल की, पूरे साल की तो total drawings into rate upon hundred into average period upon twelve, ये फॉर्मूला है। तो ये फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए। Interest on drawings using average period method, क्या फॉर्मूला बन गया? Total drawings into rate upon hundred into average period upon twelve. अब सवाल उठा सर ये एवरेज पीरियड मेथड क्या, सॉरी ये एवरेज पीरियड क्या होता है, ये एवरेज पीरियड का क्या मतलब होता है? तो इस एवरेज पीरियड निकालने का भी मैंने एक फॉर्मूला लिख दिया, time left after first drawings plus time left after last drawings divided by two. तो ये फॉर्मूला आप लगा दोगे तो आपका एवरेज पीरियड निकल जाएगा। एवरेज पीरियड निकल गया तो फिर आप ये फॉर्मूला लगा के Interest on Drawings निकाल सकते हो और आपका काम खत्म। तो अभी मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा एवरेज पीरियड मेथड निकालते कैसे हैं। तो कुछ एग्जांपल्स की हेल्प से मैं आपको सिखाऊंगा कि एवरेज पीरियड कैसे निकालते हैं। अब यहाँ पे ना कई बच्चे क्या होता है एवरेज पीरियड हर केस का रट के चले जाते हैं। कई सारे केसेस बन सकते हैं ड्राइंग्स के, रेगुलर ड्राइंग्स के, और उसमें वो क्या करते हैं हर केस का एवरेज पीरियड रट रट के चले जाते हैं। तो मैं नहीं चाहता कि आप ये अननेसेसरी फालतू में रटो। अगर आप इसके पीछे का निकालने का तरीका समझ जाओ, एवरेज पीरियड निकालने का तरीका समझ जाओ, तो क्वेश्चन में चाहे वो कोई भी केस बना के दे दे, आप अपने आप ही कैलकुलेट कर सकते हो कि एवरेज पीरियड कितना आएगा। आपको रटने की अननेसेसरीली जरूरत नहीं है। तो मैं बिलीव नहीं करता इसमें रटने की, तो मैं कभी भी स्टूडेंट्स को यहाँ पे एवरेज पीरियड तो कभी नहीं रटवाता, तो मैं यहाँ पे भी आपको नहीं रटवाऊंगा। फिर भी अगर आप चाहो तो रट लेना अपनी किताब से देख के या कहीं से भी देख के, लेकिन I would suggest कि आप रटो मत, आप एवरेज पीरियड निकालने की प्रैक्टिस कर लो, सीख जाओ कैसे निकालना है। फिर क्वेश्चन आपका कोई केस बना के दे दे, आप खुद पे खुद कैलकुलेट कर लोगे कि सर एवरेज पीरियड कितना आता है। ठीक है, तो एवरेज पीरियड की कैलकुलेशन बताने से पहले मैं आपको एक छोटा सा नोट और पढ़वाना चाहता हूं जो काफी इंपॉर्टेंट है, very very important, very very important, जो बच्चे कई बार भूल जाते हैं। CBSE की एक अजम्पशन है जो हमें फॉलो करनी होती है। CBSE की हमें एक अजम्पशन फॉलो करनी होती है। CBSE कहता है आपसे कि अगर किसी क्वेश्चन में डेट ऑफ ड्राइंग्स नहीं दी, डेट ऑफ ड्राइंग्स आपको किसी क्वेश्चन में नहीं गिवन, आपको पता ही नहीं कि कौन सी डेट को ड्राइंग हो रही है, बस ड्राइंग दी रखी है, तो उस केस में हम एवरेज पीरियड मेथड से Interest on Drawings निकालते हैं और एवरेज पीरियड आपको लेना होता है सिक्स मंथ्स का। एवरेज पीरियड आपको लेना होता है सिक्स मंथ्स का। तो मैं रिपीट कर रहा हूं, अगर किसी क्वेश्चन में आपको नहीं पता लग रहा कि कौन सी डेट को ड्राइंग्स हो रही है, तो आपको CBSE कहता है कि आप एवरेज पीरियड से ही निकालो Interest on Drawings, और जो एवरेज पीरियड आप लो वो लो सिक्स मंथ्स। और अगर सपोज किसी क्वेश्चन में किसी, अ, कुछ, अ, साल में पूरा साल नहीं बैठ रहा है ना, सपोज अगर बिजनेस बीच में, साल के बीच में शुरू हो रहा है, तो पूरा जो पहला अकाउंटिंग ईयर खत्म हो गया उसमें ट्वेल्व मंथ्स नहीं पड़ेंगे, उसमें ट्वेल्व मंथ से कम पड़ेंगे। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बोल रहा हूं कोई बिजनेस फर्स्ट अक्टूबर को स्टार्ट हो रहा है, तो फर्स्ट अक्टूबर से लेकर थर्टी फर्स्ट मार्च तक छह महीने बनेंगे, सिक्स मंथ्स बनेंगे।
तो अगर ऐसा कोई केस बैठ रहा है तो आप एवरेज पीरियड सिक्स मंथ्स नहीं लोगे, आप इसका फिफ्टी परसेंट लोगे। तो साल में जितने भी महीने पड़ रहे हैं अकाउंटिंग ईयर में जितने भी महीने पड़ रहे हैं, उसका फिफ्टी परसेंट आप एवरेज पीरियड लोगे। तो अगर साल में सिर्फ़ छह महीने पड़ रहे हैं तो आप एवरेज पीरियड थ्री मंथ्स का लोगे। ठीक है? तो ये लिखा है सिक्स मंथ्स लेना है। वैसे तो मोस्टली क्वेश्चन में पूरे बारह महीने ही पड़ेंगे, लेकिन अगर किसी क्वेश्चन में पूरे साल में बारह महीने नहीं पड़ रहे, जो आपका केस बनेगा कब? अगर साल के बीच में बिज़नेस स्टार्ट हो रही है पार्टनरशिप का तो उस केस में पहले अकाउंटिंग ईयर में छह महीने सॉरी बारह महीने नहीं पड़ेंगे, बारह महीने से कम पड़ेंगे तो उस केस में जो एवरेज पीरियड आप लोगे वो कैसे लोगे? Half of total number of months in the accounting year. और एग्जाम्पल मैंने बोला, अगर बिज़नेस फ़र्स्ट अक्टूबर को स्टार्ट हो रहा है और साल मेरा पहला थर्टी फ़र्स्ट मार्च को खत्म हो रहा है तो आप देखोगे साल में, पहले साल में सिर्फ़ सिक्स मंथ्स पड़ रहे हैं और उस केस में आप एवरेज पीरियड जो ले लोगे थ्री मंथ्स ले लोगे। ये मैं कब की बात कर रहा हूँ? अगर क्वेश्चन में डेट ऑफ़ ड्रॉइंग की इंफॉर्मेशन गिवन नहीं है तो आपको ये CBSE असम्पशन को फॉलो करना है। अब मैं आपको सिखाता हूँ कि एवरेज पीरियड आपको कैसे निकालना होता है। तो कुछ कुछ एग्जांपल्स की आपसे सिखाऊँगा, एग्जॉस्टिव नंबर ऑफ़ एग्जांपल्स नहीं होंगे क्योंकि नंबर ऑफ़ केसेस कई सारे बन सकते हैं, कई सारे केसेस बन सकते हैं। नंबर ऑफ़ अगर मैं आपके रेगुलर ड्राइंग्स की बात करूँ तो पॉसिबल नहीं कि मैं एक एक सारे केसेस आपको लिख पाऊँ, वो बहुत ज्यादा लंबी हो जाएगा। तो मैं आपको कुछ एग्जाम्पल्स की हेल्प से आपको बता देता हूँ कि आपको किस प्रकार से एवरेज पीरियड की कैलकुलेशन करनी होती है। तो कैलकुलेशन ऑफ़ एवरेज पीरियड के एग्जाम्पल्स क्या हैं, ये आप एक बार मेरे साथ साथ करना। तो पहला एग्जाम्पल जैसे मैंने आपसे बोला है, fixed amount is withdrawn at the beginning of each month, यानी हर महीने की, हर महीने की शुरुआत पे, हर महीने की शुरुआत पे या पहली दिन पे, हर महीने के पहली डेट पे हम ड्राइंग्स कर रहे हैं, कोई पार्टनर ड्राइंग्स कर रहा है। तो यहाँ पे एवरेज पीरियड कैसे निकलेगा? तो फॉर्मूला हमारा क्या है, फॉर्मूला पहले याद रखना है, एवरेज पीरियड का फॉर्मूला क्या है, time left after first month, sorry after first drawing plus time left after last drawing divided by two. ये फॉर्मूला आपको याद रखना और फिर इस फॉर्मूले को आप अप्लाई कर देना जो भी केस है। तो यहाँ पे अगर मैं बोलूं, जब मैं बोल रहा हूँ हर महीने की पहले तारीख को ड्राइंग्स हो रही है, तो यहाँ पे क्या बना, आप ऐसे सोचो, आप एक टाइमलाइन के हेल्प से सोचना। सपोज वही ले लेते, फर्स्ट अप्रैल को साल शुरू होता है, थर्टी फर्स्ट मार्च को साल खत्म हो रहा है। तो मेरी पहली ड्राइंग कब हो रही होगी, साल की पहली ड्राइंग कब हो रही होगी? जब मैं आपसे बोल रहा हूँ first day of every month. तो अगर मैं आपसे बोल रहा हूँ साल के हर महीने के हर पहली तारीख को हम ड्राइंग कर रहे हैं, तो पहली ड्राइंग हम कर रहे होंगे यहाँ पे फर्स्ट अप्रैल को।
फर्स्ट अप्रैल को पहली ड्राइंग कर रहे होंगे। और लास्ट ड्राइंग कब कर रहे होंगे हम लोग? फर्स्ट मार्च को। साल की लास्ट ड्राइंग हम फर्स्ट मार्च को करेंगे, क्योंकि हर पहली तारीख को को हम ड्राइंग्स कर रहे हैं और आखिरी महीना मार्च का पड़ता है और पहली मार्च को मतलब हम लोग लास्ट साल की ड्राइंग करेंगे। तो बस आप फॉर्मूला लगा लो। फॉर्मूला कैसे लगाओगे? Time left after first drawing, तो फर्स्ट अप्रैल से लेके थर्टी फर्स्ट मार्च तक कितना टाइम बच रहा है? आप बोलोगे सर ट्वेल्व मंथ्स बच रहे हैं। Time left after last drawing, last drawing first March को हो रही है, तो फर्स्ट मार्च से थर्टी फर्स्ट मार्च तक कितना टाइम बच रहा है? एक महीना बच रहा है। डिवाइडेड बाय टू, तो ये आ जाएगा आपका thirteen divided by two, that is six point five month, six point five month. ऐसी एक और एग्जाम्पल ले लेता हूं, एग्जाम्पल नंबर दो लिख लेते हैं। एग्जाम्पल नंबर दो, fixed amount is withdrawn at the end of every month. Fixed amount is withdrawn at the end of every month. अगर ये केस बना तो सोचना बिल्कुल सेम है, वही सोचना आप। अब आप बोलोगे कि सर पहली ड्राइंग्स कब होगी? अगर फर्स्ट अप्रैल को साल शुरू हो रहा है और थर्टी फर्स्ट मार्च को साल खत्म हो रहा है, तो साल की पहली ड्राइंग अब कब करेंगे हम लोग? अब हर महीने के लास्ट तारीख को हम लोग ड्राइंग कर रहे हैं, तो पहला महीना साल का फर्स्ट अप्रैल, सॉरी अप्रैल पड़ता है और अप्रैल का लास्ट डे पड़ेगा आपका थर्टीएथ अप्रैल, और साल का लास्ट महीना पड़ता है मार्च का, और मार्च का लास्ट डेट पड़ेगा थर्टी फर्स्ट मार्च ही। तो पहली ड्राइंग हम मतलब थर्टीएथ अप्रैल को कर रहे होंगे, आखिरी ड्राइंग हम थर्टी फर्स्ट मार्च को कर रहे होंगे। बस आप अपना फॉर्मूला अप्लाई कर दो। तो एवरेज पीरियड कैसे निकालोगे? Time left after first drawing thirtieth April से लेके थर्टी फर्स्ट मार्च साल के अंत तक कितना टाइम बच रहा है? आप बोलोगे सर ग्यारह महीने बच रहे हैं, ग्यारह महीने बच रहे हैं। Time left after last drawing thirty first March से, यानी लास्ट ड्राइंग की डेट से साल की आखिरी तक कितना टाइम बच रहा है? कुछ भी टाइम नहीं बच रहा, क्योंकि लास्ट ड्राइंग भी थर्टी फर्स्ट मार्च को हो रही है, साल भी थर्टी फर्स्ट मार्च को खत्म हो रही है, तो zero months left divided by two, divided by two, तो ये आ गया आपका five point five months, five point five months खत्म। इस प्रकार से आपको करना होता है। एक और एग्जाम्पल, एक और एग्जाम्पल डिस्कस करते हैं। Example number three, fixed amount is withdrawn, fixed amount is withdrawn at the या इन द मिडल ऑफ बोलना चाहिए, एट द गलत हो गया अंग्रेजी, in the middle of every month, in the middle of every month. अगर मैं आपसे ये बोलता हूं हर महीने के बीच में, बिल्कुल बीचों बीच हम लोग ड्राइंग कर रहे हैं हर महीने की, इसको हम लोग इवन ड्राइंग्स भी बोल सकते हैं, इवन ड्राइंग, ठीक है। तो कभी क्वेश्चन में आपको कहीं पे लिखा है ड्राइंग्स इज डन इवनली, इसका मतलब यही होता है, ठीक है। तो fixed amount is withdrawn in the middle of every month, अगर ऐसा बोलता है क्वेश्चन तो बिल्कुल सोच हमारी सेम है, सोच हमारी बिल्कुल सेम है। फर्स्ट अप्रैल को साल शुरू होता है, थर्टी फर्स्ट मार्च को साल खत्म होता है। तो अगर मैं बोल रहा हूं fixed amount is withdrawn in the middle of every month, तो पहला साल का महीना पड़ रहा है अप्रैल, पहला साल का महीना पड़ रहा है अप्रैल, और साल का जो अप्रैल का महीना उसका बीचों बीच जो दिन पड़ जाएगा वो लगभग पंद्रह अप्रैल का पड़ जाएगा, पंद्रह अप्रैल का पड़ जाएगा। सिमिलरली साल की आखिरी महीना आ रहा है मार्च का, तो अगर मैं मार्च के महीने का बीचों बीच तारीख लूं तो वो भी लगभग ऐसी फिफ्टीन टू सिक्सटीन मार्च के आसपास पड़ जाएगा, मोटा मोटा, है ना, पंद्रह या सोलह मार्च के बीच में पड़ जाएगा। अब आपको वही अपना फंडा लगाना है, एवरेज पीरियड कैसे निकालना है, <coughs> time left after first drawing, यानी फिफ्टींथ अप्रैल से कितना टाइम बचा साल खत्म होने तक, तो आप बोलोगे साढ़े ग्यारह महीने, साढ़े ग्यारह महीने, है ना। अगर मैं अप्रैल का बीच ले रहा हूं तो यानी यहाँ पे पॉइंट फाइव मंथ्स हो गया और बचा हुआ महीना साढ़े ग्यारह महीने हो गया, है ना। तो साढ़े ग्यारह महीने बच गए पहली ड्राइंग के बाद। Time left after last drawing, time left after last drawing, तो आधा महीना बचा है, आधा महीना बचा है लास्ट ड्राइंग से, तो यानी point five month divided by two, तो ये आ गया twelve divided by two, that is six month, six months खत्म। एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं, एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं, example number <clears throat> four, example number four. अगर मैं आपसे बोलता हूं fixed amount is withdrawn, fixed amount is withdrawn at the end of each quarter, at the end of each quarter, तो बताओ एवरेज पीरियड कितना होगा। तो पहले तो मैं आपको बता दूं, क्वार्टर मतलब होता है फोर, वन ईयर में आप बोल सकते हो होते हैं फोर क्वार्टर्स, वन ईयर में होते हैं आपके टोटल फोर क्वार्टर्स, है ना। तो पहला क्वार्टर हो जाता है आपका फर्स्ट अप्रैल से लेके थर्टी जून तक फर्स्ट क्वार्टर। फिर आपका होता है फर्स्ट जुलाई से लेके thirty first October, sorry thirty thirty September, first July से लेके थर्टी सितंबर। फिर अगला क्वार्टर होता है आपका फर्स्ट अक्टूबर से लेके थर्टी फर्स्ट दिसंबर, और लास्ट क्वार्टर होता है फर्स्ट जनवरी से लेके थर्टी फर्स्ट मार्च, है ना। तो एक प्रकार से आप कह सकते हो तीन तीन महीने का एक क्वार्टर होता है, तीन तीन महीने का एक क्वार्टर होता है। अब अगर मैं आपसे बोल रहा हूं fixed amount is withdrawn at the end of each quarter, तो अब इसको ऐसी समझो, अगर ये फर्स्ट अप्रैल है, थर्टी फर्स्ट मार्च है, तो इसको मैं चार हिस्सों में डिवाइड कर देता हूं, एक, दो, तीन और चार। <clears throat> अब मैं जब बोल रहा हूं ये मेरा हो गया क्वार्टर वन, ये मेरा क्वार्टर वन हो गया, ये मेरा क्वार्टर टू हो गया, ये मेरा क्वार्टर थ्री हो गया, ये मेरा क्वार्टर फोर हो गया। अब मैं यहां पे आपसे बोल रहा हूं fixed amount is withdrawn at the end of each quarter, यानी मेरी साल की पहली ड्राइंग कब हो रही होगी, पहले क्वार्टर के एंड में। तो पहला क्वार्टर मेरा कहां एंड हो रहा है, यहां पे एंड हो रहा है। तो अप्रैल, मई, जून, तीन महीना हो गया, तो थर्टीएथ जून को मेरा पहला क्वार्टर एंड हो गया। Time left after last drawings, अच्छा लास्ट ड्राइंग मेरी कब हो रही होगी, फोर्थ क्वार्टर लास्ट क्वार्टर के एंड में, तो क्वार्टर फोर के एंड में, यानी मेरा ये क्वार्टर फोर है, तो इसका एंड हो गया, इसकी लास्ट डेट होगी यही thirtieth, thirty first March, thirty first March. तो मेरी पहली साल की ड्राइंग हो रही है तीस जून को, लास्ट ड्राइंग हो रही है इकतीस मार्च को। अब लगा लो अपना फॉर्मूला एवरेज पीरियड का, time left after first drawing, यानी तीस जून को पहली ड्राइंग हो रही है, तो इस डेट से लेके तीस जून से लेके कितने साल बच, मतलब कितने महीने बच रहे साल के अंत तक, तो आप बोलोगे नौ महीने बच रहे, तीस जून से लेके थर्टी फर्स्ट मार्च तक अगर आप देखोगे तो नौ महीने बचेंगे, nine months. Time left after last drawing, तो लास्ट ड्राइंग अगेन यहाँ पे थर्टी फर्स्ट मार्च को ही हो रही है, तो थर्टी फर्स्ट मार्च से थर्टी फर्स्ट मार्च कुछ भी टाइम बच नहीं रहा, तो ये जीरो हो गया, डिवाइडेड बाय टू, तो ये हो गया four point five months, four point five months. इस प्रकार से हमें करना है। एक छोटा सा एग्जाम्पल और डिस्कस कर लेता हूं, तो मैंने चार एग्जाम्पल ऑलरेडी ऑलरेडी डिस्कस कर लिए, तो मैं उम्मीद कर रहा हूं कि आप लोगों को कैलकुलेशन समझ आ रही होगी। Example number five, example number five. अब मैं बोलता हूं साल में छह महीने पड़ रहे हैं, मतलब पूरे अकाउंटिंग ईयर में छह महीने पड़ रहे हैं, तो अकाउंटिंग ईयर अगर मैं आपसे बोलूं तो सपोज फॉर एग्जांपल बिजनेस जो है साल के बीचों बीच स्टार्ट हो रहा होगा, तो मैं एग्जांपल के तौर पे बोलता हूं अकाउंटिंग ईयर है फर्स्ट अक्टूबर 2021 से लेके थर्टी फर्स्ट मार्च 2022, तो ये अकाउंटिंग ईयर मेरा पड़ रहा है सिक्स मंथ्स का।
या अकाउंटिंग ईयर मेरा पड़ रहा है सिक्स मंथ्स का। अब यहाँ पे मैं बोलता हूँ आपसे fixed amount is withdrawn at the beginning of each month, at the beginning of each month. अगर मैं आपसे बोल रहा हूँ और आपसे बोलूं कि एवरेज पीरियड अब बताओ कितना होगा, तो भाई अपना फंडा सेम रखना है, फंडा हमारा सेम रहेगा। आपके जो हमारा साल बन रहा है पूरा, हमारा साल कब से कब तक का बन रहा है, फर्स्ट अक्टूबर से लेके थर्टी फर्स्ट मार्च तक का हमारा साल बन रहा है, है ना, फर्स्ट अक्टूबर से लेके थर्टी फर्स्ट मार्च का। तो जब मैं बोल रहा हूँ fixed amount is withdrawn at the beginning of each month, तो हाँ, पहला महीना साल का मेरा कब पड़ रहा होगा, अक्टूबर का महीना पड़ रहा होगा, क्योंकि मेरा साल ही फर्स्ट अक्टूबर को शुरू हुआ है। और अगर मैं आपसे बोल रहा हूँ पहली तारीख को, हर महीने की पहली तारीख को ड्राइंग्स हो रही है, तो फर्स्ट ड्राइंग कब हो रही होगी मेरी, यहाँ पे ही हो रही होगी, फर्स्ट अक्टूबर को ही हो रही होगी। सिमिलरली अगर मैं बोलूं साल का आखिरी महीना क्या है, मार्च है, तो मेरी लास्ट ड्राइंग कब हो रही होगी, फर्स्ट मार्च को हो रही होगी, फर्स्ट मार्च को हो रही होगी। बस ये आइडेंटिफाई करना आपको, बस वंस आपने ये आइडेंटिफाई कर दिया फिर तो एवरेज पीरियड निकाल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। तो आप बोलोगे time left after first drawing, यानी फर्स्ट अक्टूबर से लेके कितना टाइम बचा, फर्स्ट अक्टूबर से लेके साल खत्म होने में कितना टाइम बचा, तो आप बोलोगे यहाँ से छह महीना बच रहा है, फर्स्ट अक्टूबर से थर्टी फर्स्ट मार्च छह महीना बच रहा है। Similarly time left after last drawing, तो फर्स्ट मार्च से लेके साल खत्म होने यानी थर्टी फर्स्ट मार्च तक कितना साल, uh, कितना टाइम बच रहा है, वन मंथ बच रहा है, डिवाइडेड बाय टू, तो ये आ जाएगा three point five months, three point five months. तो इस प्रकार से आपको एवरेज पीरियड निकालना होता है। तो मैंने आपके साथ चार पाँच एग्जाम्पल डिस्कस करे आपको सिखाने के लिए कि आप एवरेज पीरियड कैसे निकाल सकते हो। तो आपको कुछ नहीं, आपको बस आइडेंटिफाई करना है कि भाई पहली ड्राइंग्स कब हो रही होगी, लास्ट ड्राइंग कब हो रही होगी, और फिर अपना फॉर्मूला लगा देना है, time left after first drawing plus time left after last drawing divided by two, और आपकी इंटरेस्ट, सॉरी, आपका एवरेज पीरियड निकल जाएगा। और अल्टीमेटली हमें इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स निकालना है, तो अगर आपका एवरेज पीरियड निकल गया तो आप लोग अपना इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स भी निकाल सकते हो। उसका फॉर्मूला क्या लिखा था हमने, क्या डिस्कस किया था, total drawings, total drawings into rate upon hundred into average period upon twelve. ये फंडा है हमारा एवरेज पीरियड का। तो मैं काम करता हूं, आपको इसके ऊपर आपके किताब का कोई सवाल करवा देता हूं, दो चार सवाल करवा देता हूं, ताकि आपको कॉन्फिडेंस आ जाए और आप समझ जाओ कि एवरेज पीरियड मेथड से आप इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स कैसे कैलकुलेट करोगे।
तो फॉर एग्जाम्पल आप लोग देखना question number 37, <clears throat> question number 37, question 37 कह रहा है Dev withdrew rupees 10,000, Dev withdrew rupees 10,000 on 15 day of every month. Interest on drawings was to be charged at 12% per annum. तो Interest on Drawings का रेट आपको दे दिया है। एक बात का ध्यान रखना जो हम कई बार डिस्कस कर चुके हैं, अगर पार्टनरशिप डीड में Interest on Drawings के बारे में कोई इंफॉर्मेशन नहीं है, साइलेंट है, तो कोई भी Interest on Drawings चार्ज नहीं होगा। तो I hope यह बात आपको याद होगी। तो देव ने विड्रॉ करा है दस हजार रुपए on 15 day of every month और आपको Interest on Drawings निकालना है at the rate of 12% per annum. चलिए, तो क्वेश्चन नंबर 37, क्वेश्चन नंबर 37, तो क्वेश्चन 37 में वो कह रहा है कि हमने हर महीने की 15 तारीख को ड्राइंग्स की है। इसका मतलब आप ये समझ सकते हो कि क्वेश्चन आपसे कह रहा है middle of the month, middle of the month की वो कह रहा है बात। तो आपका फॉर्मूला क्या होता है, अपना फॉर्मूला याद रखना है, total drawings into rate upon 100 into average period upon 12। तो सबसे पहले मुझे एवरेज पीरियड निकालना है। तो एवरेज पीरियड क्या है, time left after first drawing. तो मिडल ऑफ द मंथ हो रहा है, तो ये वैसे मैं एग्जांपल आपके साथ डिस्कस कर चुका। मिडल ऑफ द मंथ का मतलब क्या हुआ कि हम कहीं ना कहीं फिफ्टींथ अप्रैल को पहली ड्राइंग कर रहे होंगे और लास्ट ड्राइंग कब कर रहे होंगे, फिफ्टींथ, अ, मार्च को, फिफ्टींथ मार्च को कर रहे होंगे, है ना। फिफ्टींथ, अ, डे ऑफ एवरी मंथ कर रहे हो तो 15 अप्रैल को पहली ड्राइंग कर रहे होंगे और 15 मार्च को आखिरी ड्राइंग कर रहे होंगे। तो एवरेज पीरियड कैसे निकाले, निकालोगे, time left after first drawing, 15 April से कितना टाइम बचा, 11.5 महीने बचे। 15 मार्च से कितना टाइम बचा, 0.5 मंथ्स बचे, है ना। मैं आपको प्रैक्टिस करा चुका हूं इसलिए अब जल्दी जल्दी कर रहा हूं। तो ये बच जा, आ जाएगा 6 मंथ्स, 6 मंथ्स। तो अब आपको Interest on Drawings निकालना है, तो उसका फॉर्मूला क्या है, टोटल ड्राइंग्स। अब देखना मैं बोल रहा हूं टोटल ड्राइंग्स, ठीक है। अब क्वेश्चन ने उसने क्या बोला हुआ है, हमने कितना, अ, दस हजार रुपए हर महीने विड्रॉ करा है, तो टोटल ड्राइंग्स कितनी आएगी, ten thousand rupees, ten thousand rupees. तो महीने की ड्राइंग है तो पूरे साल के लिए मैं इंटू 12 कर दूँगा, into rate upon 100, rate आपको दे रखा है 12%, रेट 12% दे रखा है, into average period upon 12, तो 6 मंथ्स मैंने एवरेज पीरियड निकाल दिया था, divided by 12, divided by 12।
अब इसको सॉल्व कर दो तो बस ये तो कुछ नहीं, ये ये कट जाएगा, है ना, और ये और ये भी कट जाएगा, तो ये आ रहा है बारह सौ, बारह सौ इंटू छः, तो ये आ रहा है seventy two hundred, seventy two hundred. इस प्रकार से आपको Interest on Drawings की कैलकुलेशन करनी होगी। सिमिलरली आप अगला क्वेश्चन देखना, क्वेश्चन नंबर 38 देखना। Question 38, one of the partners in a partnership firm has withdrawn rupees 9,000 at the end of each quarter, at the end of each quarter throughout the year. Calculate interest on drawings at the rate of 6% per annum. तो 9,000 रुपए हमने विड्रॉ करे at the end of each quarter. Question 38, question 38। तो सबसे पहले मुझे एवरेज पीरियड निकाल के बताना आप लोग, मतलब कैसे बताओगे आप अपने पास निकाल लेना, एवरेज पीरियड निकालना सबसे पहले। तो at the end of each quarter बोल रहा हूं, तो पहली ड्राइंग्स मैं कब कर रहा हूँ? अप्रैल, मई, जून, थर्टी जून को पहली ड्राइंग्स कर रहा हूँ, और लास्ट ड्राइंग कब कर रहा हूँ? थर्टी फर्स्ट मार्च को कर रहा हूँ। तो time left after first drawing कितना हुआ? <coughs> 9 मंथ्स, 30 जून से 31 मार्च, 9 मंथ्स। और time left after last drawing कितना हुआ? 0, क्योंकि लास्ट, अ, साल के लास्ट डेट ही हम लास्ट ड्राइंग कर रहे हैं, तो 0 हो गया, divided by 2, that is 4.5 months, 4.5 months. अब Interest on Drawings निकालना है हमको, तो पहले हमें लेना होता है टोटल ड्राइंग्स। अब साल की टोटल ड्राइंग्स कितनी होगी? अब 9,000 रुपए at the end of each quarter हमने विड्रॉ करा है, और मैंने आपको बोला साल में 4 क्वार्टर्स होते हैं, साल में 4 क्वार्टर्स होते हैं, तो 9,000 रुपए अगर मैंने हर क्वार्टर में विड्रॉ करा है और अगर साल में 4 क्वार्टर्स होते हैं तो पूरी साल की ड्राइंग्स इतनी हो गई, इंटू रेट अपॉन 100, तो रेट आपको दे रखा है 6% का, इंटू एवरेज पीरियड अपॉन 12, तो एवरेज पीरियड हमने निकाला 4.5 डिवाइडेड बाय 12। तो जब इसको सॉल्व कर दोगे तो आ जाएगा आपका तो nine thirty six thousand into six percent into four point five divide by twelve, तो कितना आ रहा है? आठ सौ दस रुपए, आठ सौ दस रुपए। चलो एक और थोड़े बहुत क्वेश्चंस करते हैं। क्वेश्चन नंबर 39 देखना, क्वेश्चन नंबर 39, 39 कह रहा है A and B are partners sharing profits equally. A drew regularly 4000 in the beginning of every month, हर महीने के बिगिनिंग पे विड्रॉ करा for 6 months, for 6 months ended thirtieth September 2021। तो 6 महीना एंड, मतलब जो साल है बेसिकली 6 महीने का पड़ रहा है, क्वेश्चन आपसे कह रहा है, तो यानी जो साल पड़ रहा होगा मेरा वो फर्स्ट अप्रैल से लेके थर्टीएथ सितंबर का पड़ रहा होगा।
थर्टी, फर्स्ट अप्रैल से लेकर थर्टी सितंबर का पड़ रहा होगा। Interest on Drawings आपको निकालना है पाँच परसेंट के हिसाब से for a period of six months. Question thirty nine, question thirty nine. तो मैंने आपसे बोला जो हमारा साल पड़ रहा है फर्स्ट अप्रैल से लेके थर्टी सितंबर का पड़ रहा है, तो यानी कि फर्स्ट ड्राइंग मेरी हुई होगी, फर्स्ट ड्राइंग मेरी हुई होगी, अगर मैं बोल रहा हूँ हर महीने के शुरुआत में, है ना, बिगिनिंग ऑफ एवरी मंथ लिखा है, तो अगर मैं बोल रहा हूँ हर महीने की शुरुआत में ड्राइंग हुई है तो फर्स्ट अप्रैल को मेरी पहली ड्राइंग हुई होगी, फर्स्ट अप्रैल को मेरी पहली ड्राइंग हुई होगी, और लास्ट ड्राइंग कब हुई होगी, महीना जो आखिरी महीना पड़ रहा है साल का वो तीस सितंबर पड़ रहा है, तो लास्ट ड्राइंग मेरी फर्स्ट सितंबर को हुई होगी। बस एवरेज पीरियड निकाल दो, time left after first drawing यानी फर्स्ट अप्रैल से कितना टाइम बचा, तो फर्स्ट अप्रैल से थर्टी सितंबर तक कितना टाइम बच रहा है, छह महीने बच रहे हैं, plus time left after last drawing, तो फर्स्ट सितंबर से थर्टी सितंबर कितना टाइम बच रहा है, एक महीना बच रहा है, डिवाइडेड बाय टू, तो ये आ गया three point five month, three point five month. तो बस ये निकल के आ गया। अब आप Interest on Drawings निकाल सकते हो वही फॉर्मूला लगा के। तो पहले लिखोगे टोटल ड्राइंग्स। अब हर महीने हमने कितनी ड्राइंग्स करी है, क्वेश्चन ने बोला है चार हजार रुपए, तो चार हजार रुपए की ड्राइंग्स है हर महीने की। छह महीने का हम पीरियड ले रहे हैं तो सिक्स मंथ का मतलब टोटल ड्राइंग्स हो गई मेरी four thousand into six. Rate आपको फाइव परसेंट दे रखा है, रेट आपको फाइव परसेंट दिया है, तो into five upon hundred into average period three point five upon twelve. अगर इसको सॉल्व करूँगा तो कितना आएगा, twenty four thousand into five percent into three point five divided by twelve, तो ये कितना आ रहा है थ्री फिफ्टी, थ्री फिफ्टी। इसी प्रकार से अगला क्वेश्चन भी देख लो, इसी प्रकार से अगला क्वेश्चन भी देखना, क्वेश्चन नंबर फोर्टी देखना एक बार। Question number forty, A and B are partner sharing profits equally, A drew regularly चार हजार रुपए at the end of each every month, at the end of every month for वही six months ended thirty September दो हजार इक्कीस, calculate interest on drawings at the rate of five percent per annum. तो वही हो गया। क्वेश्चन फोर्टी, तो वही हो रहा है फर्स्ट अप्रैल से लेके थर्टीएथ सितंबर का मेरा साल चल रहा है, फर्स्ट अप्रैल से लेकर थर्टीएथ सितंबर का साल पड़ रहा है। अब क्वेश्चन ने बोला है कि हमने महीने की आखिरी, हर महीने की आखिरी तारीख को विड्रॉ करा है, तो पहली ड्राइंग्स हमने कब करी होगी? पहला महीना अप्रैल का पड़ा तो लास्ट, सॉरी पहली ड्राइंग्स हमने करी होगी थर्टीएथ अप्रैल को, last day of April. Last महीना सितंबर का पड़ रहा है तो लास्ट ड्राइंग हमने कब करी होगी? अप्रैल का आखिरी दिन, दैट इज सॉरी सितंबर का आखिरी दिन, दैट इज थर्टीएथ सितंबर। तो एवरेज पीरियड कितना आएगा? Time left after first drawing यानी थर्टीएथ अप्रैल से थर्टीएथ सितंबर कितना महीना बचा? पांच महीना बचा, फाइव मंथ्स बचा। Plus time left after last drawing यानी तीस सितंबर से तीस सितंबर कितना टाइम बचा? जीरो डिवाइडेड बाय टू, तो ये आ गया two point five months, two point five months. तो इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स कितनी हो गई? तो वही टोटल ड्राइंग्स तो चार हजार इंटू छह, रेट आपका वही है फाइव परसेंट का, पीरियड पड़ रहा है two point five upon twelve, तो हो गया चौबीस पाँच percent into two point five divide by twelve, तो ये आ रहा है two fifty rupees, two fifty rupees. तो इस प्रकार से आपको निकालना होता है इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग। अब कभी-कभी कुछ क्वेश्चन आपके ऐसे बन सकते हैं जिसमें वो आपसे <clears throat> ड्राइंग्स का अमाउंट निकालने बोले, है ना, वो आपको इंफॉर्मेशन ऐसी दे दे कि वो आप जो है ड्राइंग्स का अमाउंट निकाल पाओ। तो मैं आपको क्वेश्चन दिखाता हूँ और बहुत सिंपल है, अपना बेसिक मैथमेटिकल लॉजिक लगाना है। तो क्वेश्चन 43 जैसे देखना, कह रहा है calculate the amount of Manan's monthly drawings. Monthly drawings पूछ रहा है, मतलब हर महीने कितनी ड्राइंग्स हुई for the year ended thirty first March 2022 in the following alternate cases when partnership deed allows interest on drawings at the rate of 10% per annum. तो मैं सारे केसेस नहीं डिस्कस कर रहा, ऐसी एक केस मैं डिस्कस कर लूंगा इसमें और बाकी केस आप अपने आप सॉल्व कर सकते हो। तो मैं केस नंबर थ्री डिस्कस करता हूं इसमें। केस नंबर थ्री तो कह रहा है if interest on drawings is two seven five zero. तो देखो इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स उसने आपको दे दिया, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स उसने आपको दे दिया, and he withdrew a fixed amount at the end of each month, at the end of each month, यानी उसने इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स निकाल के दे दिया, उसने आपको इंटरवल बता दिया कि कब कब ड्राइंग्स कर रहा है, आपको अमाउंट ऑफ ड्राइंग्स निकालना है। कोई दिक्कत है क्या? कोई भी नहीं, अपना बेसिक मैथ्स लगाओ। तो सबसे पहली बात, सबसे पहली बात क्वेश्चन नंबर है 43, तो मैं आपको करा रहा हूं क्वेश्चन नंबर 43।
और क्वेश्चन नंबर 43 का मैं थर्ड पार्ट करा रहा हूँ, थर्ड पार्ट। तो सबसे पहली बात, अगर वो क्वेश्चन कह रहा है आपको एट द, जो ड्राइंग्स हुई है at the end of each month हुई है, तो सबसे पहले मुझे एवरेज पीरियड बताना कितना होगा। तो अपना वही आइडेंटिफाई करो, पहली ड्राइंग्स हमने कब करी होगी, at the end of each month बोल रहे हैं, तो पहली ड्राइंग हमने थर्टीथ अप्रैल को करी होगी, और लास्ट ड्राइंग कब करी होगी हमने, थर्टी फर्स्ट मार्च को करी होगी, है ना। तो एवरेज पीरियड कितना आ जाएगा, time left after first drawing, तो 30 अप्रैल से लेके 31 मार्च कितना टाइम बचा, आप बोलोगे सर 11 महीने बचे, plus time left after last drawing, तो 31 मार्च से 31 मार्च कितना टाइम बचा, कुछ भी नहीं बचा, 0 डिवाइडेड बाय 2, तो ये आ गया 5.5 मंथ्स, 5.5 मंथ्स। अब आपको Interest on Drawings का फॉर्मूला पता है। Interest on Drawings का फॉर्मूला क्या होता है, Interest on Drawings is equal to total drawings into rate upon 100 into average period upon 12, ये फॉर्मूला होता है। अब यहाँ पे इस क्वेश्चन में उसने क्या किया, उस क्वेश्चन ने आपको ये दे दिया, ये दे दिया, ये आपने निकाल दिया, ये आपने निकाल दिया इंफॉर्मेशन से, ये आपको निकालना है, this you have to calculate. बस आपको कोई दिक्कत है क्या? अगर इसको मैं एक्स अज्यूम कर लूं, इसको मैं एक्स अज्यूम कर लूं, total drawings, let total drawings भी एक्स, तो मैं इसको कैसे सॉल्व करूंगा? Interest on Drawings क्वेश्चन में उसने आपको दिया 2750, 2750 is equal to x into rate कितना दिया हुआ है 10% इंटू एवरेज पीरियड आपने निकाला साढ़े पांच, five point five divide by twelve, तो दिस इंप्लाइज एक्स कितना आ जाएगा 2750 इंटू, अगर मैं इसको और इसको काट दूं तो इंटू टेन अपॉन वन इंटू इसका रेसिप्रोकल हो जाएगा twelve upon five point five, twelve upon five point five. तो इसको मैं सॉल्व कर देता हूँ, सत्ताईस पाँच सौ इंटू ट्वेल्व डिवाइड बाय साढ़े पाँच, तो ये आ रहा है सिक्सटी थाउजेंड, एक्स आ रहा है मेरा सिक्सटी थाउजेंड। आप ध्यान रखना ये सिक्सटी थाउजेंड क्या है, एक्स हमने क्या अज्यूम किया था, टोटल ड्राइंग्स अज्यूम किया था हमने, तो ये पूरी टोटल ड्राइंग्स है, दिस इज टोटल ड्राइंग्स, साल की पूरी टोटल ड्राइंग्स है। क्वेश्चन ने आपसे बोला है कि महीने की ड्राइंग्स निकालो, मंथली ड्राइंग्स निकालो, तो मंथली ड्राइंग्स कितनी आएगी, मंथली ड्राइंग्स तो बस टोटल ड्राइंग्स को आप 12 से डिवाइड कर दो, साल में टोटल 12 महीने होता है तो 12 से डिवाइड कर दो तो ये आ जाएगा 5000 पर मंथ, खत्म। तो इस प्रकार से आपको कैलकुलेशन करनी होती है। इसी प्रकार से मैं एक और क्वेश्चन आपको दिखाता हूं। क्वेश्चन नंबर 44 देखना, क्वेश्चन नंबर 44 देखना। तो calculate the amount of Shiv's quarterly drawings. अब यहां पे वो कह रहा है क्वार्टरली ड्राइंग्स निकालो for the year ended 31st March 2022 in the following alternate cases when partnership deed allows interest on drawings at the rate of 12% per annum. तो इसमें मैं आपको कौन सा कराऊं, मैं आपको सेकंड केस कराता हूं। इसमें मैं आपको सेकंड केस कराता हूं और बाकी केस आप अपने आप प्रैक्टिस करके देख सकते हो। If interest on drawings at the rate of 1200, sorry, if interest on drawings is rupees 1200, तो interest on drawings उसने यहाँ पे निकाल के बता दिया। And he withdrew a fixed amount at the middle of each quarter. Her quarter के मिडल पे विड्रॉ करा है पार्टनर ने। तो आ जाओ जी क्वेश्चन नंबर 44, 44 का सेकंड पार्ट करा रहा हूं। तो मुझे एवरेज पीरियड बताओ। अब क्वेश्चन क्या रहा आपको कि हमने हर क्वार्टर के मिडल पे विड्रॉ करा, इसका क्या मतलब हुआ? तो ये पूरा साल है और पूरे साल में कितने क्वार्टर्स हो गए? 4 क्वार्टर्स हो गए। ये फर्स्ट अप्रैल है, ये थर्टी फर्स्ट मार्च है। क्वेश्चन कह रहा है हमने हर क्वार्टर के, अ, मिडल में किया है, तो ये क्वार्टर 1 है, ये क्वार्टर 2 है, ये क्वार्टर 3 है और ये क्वार्टर 4 है। तो अगर हर क्वार्टर के मिडल में मंथ, अ, हमने विड्रॉ करा है तो पहली ड्राइंग्स हमने कब करी होगी? पहले क्वार्टर के बीच में। तो यानी मैं कह सकता हूं, कब कह सकता हूं, फिफ्टींथ मई कह दूं, लगभग मोटा मोटा फिफ्टींथ मई मोटा मोटा कहता, कह देता हूं। सिमिलरली लास्ट ड्राइंग हमने कब करी होगी? फोर्थ क्वार्टर या लास्ट क्वार्टर के एंड, अ, मिडल में। तो मिडल ये क्या पड़ा, अ, ये बोल सकते हो आप कहीं ना कहीं फोर्टींथ फरवरी, मतलब फरवरी का मिडल, ये मतलब हो गया मई का मिडल, ये मतलब हो गया फरवरी का मिडल, है ना। तो पहली ड्राइंग हमने करी मई के मिडल में, लास्ट ड्राइंग हमने करी फरवरी के मिडल में। अगर क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि, अ, क्या कहते हैं हम हर क्वार्टर के मिडल में हमने विड्रॉ किया, तो अब आप लगा लो अपना वही एवरेज पीरियड वाला फंडा, एवरेज पीरियड वाला आप अपना फंडा लग-, निकालो। तो time left after first drawing यानी मोटा मोटा फिफ्टींथ मई से लेके थर्टी फर्स्ट मार्च तक का मुझे बताओ कितना टाइम बचा। तो ये बचेगा लगभग, if I am not wrong, साढ़े दस महीने, टेन पॉइंट फाइव मंथ, ठीक है। तो यहां से यहां तक लेके हो गया यहाँ से यहाँ हो गया आपका 1.5 मंथ, है ना। तो यहाँ से लेके यहाँ तक हो जाएगा मेरा बचा हुआ 10.5 मंथ, ठीक है। तो अप्रैल पहला महीना और मई का आधा, इसलिए 1.5। तो ऐसे आप कर दो तो 12 में से 1.5 हटा दो तो 10.5 बचे। Time left after last drawing, तो फोर्टीन फरवरी से लेके थर्टी फर्स्ट मार्च तक। अब फोर्टीन फरवरी मतलब मोटा मोटा मैंने बोला middle of the month, February का मिडल, तो फरवरी के मिडल से थर्टी फर्स्ट मार्च तक ले लो तो फरवरी का आधा हो गया और मार्च का पूरा हो गया, यानी डेढ़, है ना। तो 1.5 मंथ्स बचे, डिवाइडेड बाय टू, तो ये आ गया 12 divided by two, that is six months, six months. अब आप वही निकाल लो, फॉर्मूला आपका क्या होता है, interest on drawings is equal to total drawings into rate upon hundred into average period upon twelve. अब यहाँ पे भी सेम कहानी है, यहाँ पे भी सेम कहानी है। आपको क्वेश्चन ने ये दे दिया, ये दे दिया और ये आपने निकाल दिया क्वेश्चन की इंफॉर्मेशन से, ये आप लोग निकाल लो, ये आप लोग निकाल लो। तो इसको अगर मैं यहाँ पे अगेन एक्स अज्यूम कर लूं, इसको मैं एक्स अज्यूम कर लूं, तो मैं इक्वेशन बना के सॉल्व कर लेता हूं। तो Interest on Drawings क्वेश्चन ने कितना दिया हुआ है, 1200। तो 1200 का उसने Interest on Drawings दिया है। टोटल ड्राइंग्स को हम एक्स लेके चल रहे हैं। रेट क्वेश्चन ने बोला हुआ है 12% का। एवरेज पीरियड आपने निकाल दिया 6 डिवाइडेड बाय 12। तो अब इसको सॉल्व कर दो, ये कट गया, ये यहाँ से कट गया, तो बस x is equal to twelve hundred into hundred upon six. तो ये, ये कट गया, तो ये आ गया आपका ट्वेंटी थाउजेंड, ट्वेंटी थाउजेंड। अब ये 20,000 आपका ला-, फाइनल आंसर नहीं है, क्योंकि 20,000 तो पूरे साल की ड्राइंग्स आई है, ये पूरे साल की ड्राइंग्स है, यानी टोटल ड्राइंग्स है। आपको क्वार्टरली ड्राइंग्स निकालनी है तो निकाल लो क्वार्टरली ड्राइंग्स। क्वार्टरली ड्राइंग्स मैंने आपसे बोला साल में कितने 4 क्वार्टर्स होते हैं, तो अगर 20,000 को 4 से डिवाइड कर दूँ तो आ जाएगा मेरा क्वार्टरली ड्राइंग्स खत्म। तो इस प्रकार से हमको अपना लॉजिक लगाना होता है। तो at the end of the day अगर आपको Interest on Drawings का फॉर्मूला पता लग गया, एवरेज पीरियड निकालना आ गया, तो क्वेश्चन आपको कैसे भी बना के दे दे, जो घुमा के दे दे, आप अल्टीमेटली सारी चीजें कैलकुलेट कर लोगे।
अब हम लोग <clears throat> Interest on Drawings निकालना सीखते हैं <clears throat> in case of irregular drawings. तो जब इरेगुलर ड्राइंग्स की बात होगी तो या तो आप Simple Method यूज कर सकते हो या तो आप Product Method यूज कर सकते हो। Simple Method में देखो क्या लिखा है, Interest on Drawings is calculated individually for each drawing, for each drawing for the period amount is withdrawn. अच्छा, पहली बात इरेगुलर ड्राइंग्स होता क्या है? तो सिंपल है, जो ड्राइंग रेगुलर नहीं है वो इरेगुलर है। तो रेगुलर की जो मैंने आपको टेस्ट बताई कैसे आप टेस्ट कर सकते हो कि कोई ड्राइंग्स रेगुलर है कि नहीं, वो आप टेस्ट कर देना। अगर वो टेस्ट पिट जाता है तो वो इरेगुलर ड्राइंग हो जाएगा। इरेगुलर ड्राइंग अगर, अ, है आपके क्वेश्चन में और आपको Interest on Drawing निकालना है तो आप या तो Simple Method यूज कर सकते हो या product, Product Method use कर सकते हो। Simple Method में क्या है कि हर ड्राइंग के लिए हम अलग-अलग से Interest on Drawing निकालते हैं। कैसे निकालते हैं वो मैं आपको एग्जाम्पल की हेल्प से बताऊँगा। <clears throat> Product Method में क्या है कि Product Method में हम एक फॉर्मूला यूज करते हैं। तो Interest on Drawing is equal to total of product, total of product into rate upon 100 into one upon twelve. और यहाँ पे प्रोडक्ट का क्या मतलब होता है, drawings into number of months for each, for which amount is withdrawn. तो अब इसको मैं ना आपको एक एग्जांपल की हेल्प से दोनों मेथड समझा देता हूँ, बहुत सिंपल है। तो एक एग्जांपल है, तो आप इस एग्जांपल को चाहे तो अपने पास नोट कर देना वीडियो पॉज करके, करना जरूरी है एग्जाम्पल, तो आपको ये दोनों मेथड क्लियर हो जाएँगे। Calculate Interest on Drawings of Mister X at the rate of 12% per annum for the year ended 31st March 2022 from the following information. तो आपको नीचे कुछ ड्राइंग्स की इंफॉर्मेशन दी है, इस ड्राइंग्स की इंफॉर्मेशन से आपको Interest on Drawing निकालना है। रेट आपको मैंने बता दिया 12% पर एनम। तो डेट है क्या क्या, फर्स्ट मई 2021, 30 सितंबर 2021 और 31 जनवरी 2022। तीन ड्राइंग्स हो गई आपकी अलग-अलग डेट पे, 2000, 2000, 6000। तो अब यहाँ पे देखोगे अगर आप अपने रेगुलर ड्राइंग्स की कंडीशन अप्लाई करने की कोशिश करोगे तो वो पिट जाएगी। पहली बात तो आप देखना अमाउंट ही यूनिफॉर्म नहीं है, अमाउंट ही यूनिफॉर्म नहीं है, और जब आप टाइम गैप देखोगे हर दो ड्राइंग के बीच का तो वो भी यूनिफॉर्म नहीं है, है ना। तो आप अपने आप जब टेस्ट करोगे तो आपको रियलाइज होगा कि ये रेगुलर ड्राइंग्स तो नहीं है, ये होगी इरेगुलर ड्राइंग्स। तो इरेगुलर ड्राइंग्स में मैंने आपको बोला या तो आप Simple Method यूज कर सकते हो या Product Method यूज कर सकते हो। दोनों भी मेथड से आंसर ऑब्वियसली सेम आएगा, चाहे आप दोनों भी से कोई भी मेथड यूज करो। तो पहले मैं आपको Simple Method यूज करके दिखाता हूं। Simple Method, तो Simple Method में मैंने आपको क्या बोला, हर ड्राइंग के लिए अलग अलग से हम Interest on Drawings निकालते हैं for the period the amount is withdrawn. तो अगर मैं बोलूं सेम टेबल बनाऊं, डेट, ड्राइंग्स के अमाउंट की और Interest on Drawings की कैलकुलेट करता हूं। तो पहली ड्राइंग हुई है फर्स्ट मई 2021 को, फर्स्ट मई 2021 को ड्राइंग का अमाउंट है 2000 और रेट मैंने आपको 12% बता रखा है। तो आप यहाँ पे कैसे कैलकुलेट करोगे, जितने महीने के लिए ड्राइंग हो रखी है, मैंने उ-, जो आपको कॉन्सेप्ट समझाया था स्टार्टिंग स्टार्टिंग में, है ना, तो ड्राइंग एक्चुअली जितने महीने के लिए होती है उतने महीने का हम Interest निकालते हैं। तो जितने महीने के लिए हो रखी है ड्राइंग उतने महीने का हम लोग Interest निकाल लेंगे। तो अमाउंट है 2000 रुपए, रेट है 12% का, और कितने महीने के लिए ड्राइंग हुई है, अगर फर्स्ट मई को ड्राइंग हुई है तो फर्स्ट मई 2021 से लेके थर्टी फर्स्ट मार्च 2022 यानी साल के अंत तक आप देख लेना कितने महीने आएँगे। तो ये आएँगे आपके 11 मंथ्स, ये आएँगे आपके 11 मंथ्स। तो ये 12 और 12 कट गया, ये 100 और 100 कट गया, तो ये आ रहा है 220, 220। अगली ड्राइंग हुई है मेरी थर्टीएथ सितंबर 2021 को, थर्टीएथ सितंबर 2021 को, अमाउंट है आपका 2000 का। तो यहाँ पे इस ड्राइंग के लिए आप कैसा Interest on Drawing निकालोगे, 2000 रुपीज है इंटू रेट वही है 12% का, और कितने महीने के लिए अमाउंट विड्रॉन है, थर्टीएथ सितंबर 2021 से लेके थर्टी फर्स्ट मार्च 2022। तो आप देखोगे 6 महीने आ रहे होंगे, 6 महीने, तो ये इंटू सिक्स बाय ट्वेल्व, तो ये और ये कट गया, ये और ये कट गया, तो ये आ गया 120, 120। और लास्ट ड्राइंग हुई है मेरी 31 जनवरी को 6000 की, 31 जनवरी को 6000 की। तो बस यहाँ पे भी निकाल लो Interest on Drawing, तो 6000 इंटू ट्वेल्व अपॉन हंड्रेड, और यहाँ पे कितने महीनों के लिए ड्राइंग्स हुई है, थर्टी फर्स्ट जनवरी 2022 से लेके थर्टी फर्स्ट मार्च 2022, यानी फरवरी और मार्च 2 महीने, 2 मंथ्स। तो ये 12 12 कट गया, ये और ये कट गया, तो ये भी आ रहा है 120, 120। अब तीनों Interest को जो आपने निकाला इसका टोटल कर दो, तो एक टोटल कितना आ जाएगा, ये आ गया 240 और ये आ गया फोर, 220, तो ये आ गया 460। तो टोटल Interest on Drawings मेरी हो गई 460 की। तो ये हो गया आपका Simple Method. तो Simple Method है, सिंपल क्यों बोल दिया, क्योंकि सिंपली हम क्या कर रहे हैं, हर ड्राइंग के लिए अलग-अलग से Interest निकाल के उसको बस जोड़ दे रहे हैं और आपका टोटल Interest on Drawing आ गया। अगर मैं आपसे बोलूं सेकंड तरीका, Product Method, Product method. तो Product Method में आपको कैसे निकालना है तो देखना, फॉर्मूला मैंने आपको क्या बोला, total of product into rate upon hundred into one by twelve. Total of product के लिए हमें एक एक प्रोडक्ट निकालना जरूरी है, और प्रोडक्ट कैसे निकलेगा, total drawings into number of months for which amount is withdrawn. तो ये हम कैसे करेंगे, तो हम बोलेंगे date, rupees, number of months और प्रोडक्ट। तो पहली ड्राइंग हुई है हमारी फर्स्ट मई 2021 को दो हजार रुपए की। अगली ड्राइंग हुई है हमारी तीस सितंबर को दो हजार रुपए की, और लास्ट ड्राइंग हुई है मेरी थर्टी फर्स्ट जनवरी 2022 को छह हजार रुपए की। तो अब नंबर ऑफ मंथ्स निकालना है कि कितने महीनों के लिए ड्राइंग हो रखी है। तो फर्स्ट मई से, अ, थर्टी फर्स्ट मार्च ये हमने ऊपर ही निकाल दिया था, इलेवन मंथ्स हो गया था। फिर थर्टीएथ सितंबर से लेके थर्टी फर्स्ट मार्च कितने महीने निकाले थे, छह महीने निकाले थे। और इकतीस जनवरी से लेके थर्टी फर्स्ट मार्च हमने निकाले थे तीन महीने। ठीक है, तो ये आ गया रुपीज ड्राइंग्स का अमाउंट और नंबर ऑफ मंथ। अब प्रोडक्ट के लिए हमें क्या करना होता है, अगर इसको मैं ए बोलता हूं, इसको मैं बी बोलता हूं, तो प्रोडक्ट मेरा हो जाता है A into B, A into B. इस प्रकार से मुझे प्रोडक्ट निकालना होता है। तो प्रोडक्ट कितना आ जाएगा, इलेवन इंटू टू थाउजेंड, ये आ गया ट्वेंटी टू थाउजेंड, ये आ जाएगा ट्वेल्व थाउजेंड और ये आ जाएगा एटीन थाउजेंड और टोटल आ जाएगा fifty two thousand, fifty two thousand. तो ये हो गया मेरा टोटल ऑफ प्रोडक्ट। अब Interest on drawing के लिए मैंने बोला फॉर्मूला लगाओ, total product into rate upon hundred into one by twelve. तो टोटल प्रोडक्ट मैंने बोला है फिफ्टी थाउजेंड, रेट मैंने बता दिया बारह परसेंट और ये आ गया वन बाय ट्वेल्व। ये कुछ गड़बड़ आ गई क्या? ओहो, यही मैं सोचूं, ये तीन महीने नहीं थे, दो महीने थे।
इसको ठीक कर देता हूँ, ये दो महीना आया था, सॉरी, तो ये बारह हजार था, ये बारह हजार था, तो चौबीस और ट्वेंटी फोर और ट्वेंटी टू, तो ये आ गया था फोर्टी सिक्स। अब ठीक हो गया, तो ये आ गया फोर्टी सिक्स, टोटल प्रोडक्ट आया फोर्टी सिक्स। तो ट्वेल्व और ट्वेल्व कट गया और ये दो जीरो कट गए, तो Interest on Drawings मेरी आ गई फोर सिक्सटी। और आप दोनों मेथड से टैली करके देख लेना, फोर सिक्सटी यहां से भी आया और ऊपर भी आया था फोर सिक्सटी। तो ये होता है मेरा, आ, Product Method और Simple Method. तो दोनों में से कोई भी लगा सकते हैं। Product Method निकल लगाना मेरे ख्याल से ज्यादा उचित रहेगा। अगर एक से ज्यादा ड्राइंग्स दे रखी हैं तो Product Method लगा दो, अगर एक ही ड्राइंग पे निकालना है तो, तो फिर सिंपली आप सिंपल वाले तरीके से निकाल सकते हो, ठीक है। अच्छा, एक कॉन्सेप्चुअल नोट और लिखवाना है मुझे, एक कॉन्सेप्चुअल नोट लिखना, कॉन्सेप्चुअल नोट, इफ, uh, या ऐसे लिखना इसको, while calculating interest on capital oblique interest on drawings, if rate is given without per annum, then calculation will be made, will be done ignoring time factor. तो ये मुझे नहीं लगता आपको ऐसा सच कभी जरूरत पड़नी चाहिए एग्जाम में, लेकिन अगर पड़ गई तो मैं आपको लिखवा दे रहा हूं कि अगर आपको कोई एग्जाम में जो इंटरेस्ट रेट दे वो बिना पर एनम के दे दे, फॉर एग्जाम्पल वो टेन परसेंट लिख दे, ये पर एनम वर्ड ना लिखे, पर एनम वर्ड ना लिखे, वो खाली टेन परसेंट लिख दे, तो फिर उस केस में आपको ये कैलकुलेशन जो करनी होती है वो बिना टाइम फैक्टर के करनी होती है, टाइम बेसिस पे कैलकुलेशन नहीं होती, यानी फ्लैट कैलकुलेशन हो जाती है, फ्लैट कैलकुलेशन। चाहे Interest on capital निकाल रहे हो, चाहे Interest on Drawings निकाल रहे हो, जो भी निकाल रहे हो, है ना, तो उस केस में आप इसको फ्लैट टेन परसेंट पे कैलकुलेट कर दोगे, वो टाइम फैक्टर को पूरा इग्नोर कर देंगे अगर एग्जाम में आपके पर एनम नहीं लगा रखा, मतलब रेट के आगे पर एनम वर्ड नहीं चिपका हुआ तो। तो बस इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा। एक क्वेश्चन आपको करा देता हूं और फिर हम अपने लेक्चर को खत्म कर देंगे।
क्वेश्चन नंबर 42 देखो, क्वेश्चन नंबर 42, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसको इंपॉर्टेंट मार्क कर सकते हैं आप। कह रहा है the capital accounts of Tisha and Divya showed credit balances of rupees 10 lakh and 7 lakh 50,000 respectively. आगे देखो क्या लिखा है, after taking into account drawings and net profit of rupees 5 lakh, the drawings of the partners during the year was so and so. तो पहली बात, जो कैपिटल आपको दे रखी है 10 लाख की और 7.5 लाख की, ये दे रखी है after taking into account what drawings and profit. That means आप कहीं ना कहीं ये बोल सकते हो कि ये आपको क्लोजिंग कैपिटल दे रखी। आगे कह रहा है the drawings of the partners during the year were so and so. तो तिशा की बात करूं तो तिशा ने विड्रॉ करे पच्चीस हजार रुपए at the end of each quarter. तो तिशा की ड्रॉइंग हुई है at the end of each quarter, तो ये आप कह सकते हो एक प्रकार से हो गई रेगुलर ड्रॉइंग्स। और सेकंड में बोला है दिव्या की ड्रॉइंग्स क्या है, तो उसके अलग-अलग डेट पे दिए थे, थर्टी फर्स्ट मई को दी, फर्स्ट नवंबर, फर्स्ट फरवरी, और अलग-अलग अमाउंट की दी है। तो ये हो गई कहीं ना कहीं इरेगुलर ड्रॉइंग्स। कैलकुलेट क्या रहा है, interest on partners capital at the rate of 10% per annum and interest on partners drawing at the rate of 6% per annum for the year ended 31st March 2022. चलिए क्वेश्चन नंबर 42। तो पहले हम लोग करते हैं कैलकुलेट Interest on capital, जो हम पुराने लेक्चर्स में सीख चुके हैं, Interest on capital. तो यहाँ पे Interest on capital निकालने के लिए हमको ओपनिंग कैपिटल निकालना पड़ेगा। यहाँ पे हमें ओपनिंग कैपिटल निकालना पड़ेगा। तो दो पार्टनर्स है, तिशा और दिव्या। तो calculation of opening capital, calculation of opening capital, Tisha और दिव्या। तो सबसे पहले जो आपको क्लोजिंग कैपिटल दी है वो डाल दो। तो क्लोजिंग कैपिटल कितनी कितनी दे रखी है आपको, 10 लाख और 7.5 लाख, 10 लाख 7.5 लाख। जब ओपनिंग कैपिटल निकालेंगे तो इसमें हम लोग क्या ऐड कर देंगे, ड्रॉइंग्स, ड्रॉइंग्स ऐड कर देंगे। तो तिशा की मैं बात करूं तो तिशा की इंफॉर्मेशन उसने दी है, Tisha withdrew rupees 25,000 at the end of each quarter. तो तिशा की ड्रॉइंग्स कितनी हो जाएगी, 25,000 क्वार्टरली ड्रॉइंग्स है, तो साल की ड्रॉइंग्स के लिए इसको इंटू 4 करना पड़ेगा। और दिव्या की मैं बात करूं तो उसका तो टोटल का रखा है 20,000, 17,500 एंड 12,500, तो इसका आपको ऐड कर देना होगा, तो ये आएगा 1 लाख, और इसका आप जब ऐड करोगे तो आएगा फिफ्टी थाउज़ेंड। फिर प्रॉफिट्स आपको माइनस करने होते हैं, जो प्रॉफिट्स बांट दिए वो माइनस करने होते हैं। तो इसमें कितने प्रॉफिट्स हमने बांटे, तो क्वेश्चन में गिना है कितना, कितना प्रॉफिट हमने बांटा है, पाँच लाख रुपए का, पाँच लाख रुपए का प्रॉफिट बांटा है। तो मैं लिख देता हूँ पाँच लाख का प्रॉफिट बांटा है। तो इसमें प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो दे नहीं रखी, तो मैं इसको इक्वल मान लूँ, है ना, इसको मैं इक्वल मान लूँगा। तो इसका आ जाएगा ढाई लाख, इसका भी आ जाएगा ढाई लाख, ठीक है। अब आ गया आपका ओपनिंग कैपिटल, ओपनिंग कैपिटल, इसका ओपनिंग कैपिटल आ रहा है कितना, एट लाख फिफ्टी आ रहा है, एट लाख फिफ्टी, और इसका आ रहा है एट लाख, इसमें से गए दो लाख, ये आ रहा है साढ़े पांच लाख, साढ़े पांच लाख। बस इसमें कोई एडिशनल कैपिटल की इंफॉर्मेशन और विड्रॉल ऑफ कैपिटल की कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं है। Interest ऑन कैपिटल का रेट टेन परसेंट पर एनम का दिया है, तो Interest ऑन कैपिटल निकालेंगे टेन परसेंट पर एनम का, तो ये आ जाएगा एटी फाइव थाउजेंड, ये आ जाएगा fifty five thousand, fifty five thousand. तो पहली चीज हमारी हो गई Interest ऑन कैपिटल निकालने की। नेक्स्ट है आपका Interest ऑन Drawings की कैलकुलेशन, Interest ऑन Drawings की कैलकुलेशन। तो अगर इसमें मैं बात करूँ तिशा की, तो तिशा की क्योंकि रेगुलर ड्राइंग्स है तो हम यूज करेंगे एवरेज पीरियड मेथड, ठीक है। तो एवरेज पीरियड कितना आएगा, तो एवरेज पीरियड उसने बोला है तिशा ने कि पच्चीस हजार रुपए at the end of each quarter हमने विड्रॉ करे। तो प-, पहली ड्राइंग हमारी पहले क्वार्टर के एंड में हुई होगी, तो time left after first drawing हो गया नाइन मंथ्स, प्लस आखिरी ड्राइंग हमने साल के आखिरी दिन ही करी होगी, क्योंकि लास्ट क्वार्टर जो पड़ रहा है वो जनवरी से लेकर मार्च का पड़ रहा है और उस क्वार्टर का एंड थर्टी फर्स्ट मार्च ही पड़ेगा, तो जीरो बचा, कुछ भी टाइम नहीं बचा, डिवाइडेड बाय टू, तो ये आ जाएगा फोर पॉइंट फाइव मंथ्स। तो इसकी Interest ऑन Drawings कितनी हो जाएगी, तो टोटल ड्राइंग्स मैंने ऊपर ही निकाल दी थी, कितनी निकाली थी, एक लाख रुपए की, तो वन लाख रुपीस की टोटल ड्राइंग्स है। रेट कितना दे रखा है, रेट आपको दे रखा है सिक्स परसेंट पर एनम, तो इंटू सिक्स अपॉन हंड्रेड और into average period upon twelve, तो ये आ गया one lakh into six percent into four point five divided by twelve, तो ये कितना आ रहा है two two five zero, two two five zero.
अब मैं बात करता हूं किसकी, दिव्या की। तो दिव्या की मैंने बोला इररेगुलर ड्राइंग्स है, और मैंने आपसे बोला अगर एक से ज्यादा ड्राइंग्स दिए रेगुलर के केस में तो बेटर ये होगा कि आप Product Method यूज कर लो। तो अभी मैंने आपको सिखा दिया Product Method कैसे अप्लाई करना है। तो डेट, ड्राइंग्स, मंथ्स और ये आ गया आपका प्रोडक्ट। अगर ड्राइंग्स को मैं ए बोल रहा हूं, मंथ्स को मैं बी बोल रहा हूं, तो प्रोडक्ट हो गया मेरा ए इंटू बी। तो ये मैं डाल देता हूं जल्दी जल्दी से। तो पहली ड्राइंग बता रखी है थर्टी फर्स्ट मई 2021 को बीस हजार की। अगली ड्राइंग दे रखी है आपको फर्स्ट नवंबर 2021 को साढ़े सत्रह हजार की। लास्ट ड्राइंग आपको दे रखी है फर्स्ट फरवरी 2022 को साढ़े बारह हजार की। इस प्रकार से आपको टोटल ड्राइंग्स बता रखी है पचास हजार। अब नंबर ऑफ मंथ्स गिन लो, तो इकतीस मई से लेके थर्टी फर्स्ट मार्च, इकतीस मई से लेके थर्टी फर्स्ट मार्च, तो उल्टा कर लेते हैं, अप्रैल और मई दो महीना गया तो बारह में से दो महीने गए तो ये हो गए टेन मंथ्स। फर्स्ट नवंबर से लेके थर्टी फर्स्ट मार्च, तो नवंबर, दिसंबर और फिर जनवरी, फरवरी, मार्च, यानी पांच महीने, पांच महीने। और लास्ट फर्स्ट फरवरी से लेकर थर्टी फर्स्ट मार्च, तो फरवरी और मार्च दो महीने, ये आ गया दो। तो इसका आ रहा है प्रोडक्ट दो लाख, इसका आ रहा है साढ़े सत्रह इंटू पांच, एटी सेवन फाइव हंड्रेड, और इसका आ रहा है पच्चीस हजार। तो टोटल आ गया three, three lakh twelve thousand five hundred. तो टोटल प्रोडक्ट आ गया मेरा three lakh twelve thousand five hundred. Interest on drawings कैसे निकालते हैं? Total of product that is three lakh twelve thousand five hundred into rate upon hundred. तो रेट कितना दे रखा है आपको सिक्स परसेंट का, into one upon twelve, into one upon twelve, तो ये कितना आ रहा है into six percent divided by twelve. तो ये आ रहा है one five six two point five, इसको राउंड ऑफ कर सकते हो आप one five six three, one five six three.
तो ये था भाई आज का पूरा। तो मैंने आपको बहुत एग्जॉस्टिवली सिखाया कि आप कैसे Interest on Drawings निकालोगे। हम, मैंने आपको कई सारे एग्जाम्पल्स भी करवाए और आपके साथ मैंने किताब के कई सारे सवाल भी करे। उसमें हमने एक वैरायटी ऑफ क्वेश्चन और करा जिसमें हमने अमाउंट ऑफ ड्राइंग्स निकालना भी सीखा। तो मैं आशा करता हूं आपने मेरे साथ साथ सारे क्वेश्चन सॉल्व करे होंगे और आपको आज का सा-, आज की सारी बातें समझ आ गई होंगी। तो अगर आप मेरे साथ एंड तक जुड़े तो बहुत बहुत धन्यवाद। अपना समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अपना ख्याल रखिए, परिवार का ख्याल रखिए, हंसी खुशी रहिए, एक दूसरे की मदद करते रहिए और पॉजिटिव माइंडसेट से पढ़ाई करते रहिए। मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए bye bye and take care.